Hello students, welcome to Well Academy. Now आज की इस वीडियो से हम स्टार्ट करने वाले हैं शिफ्ट टू का सॉल्यूशन, जो कि SSC CGL के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस थे और रिसेंट के 2022 दिसंबर में ही ये क्वेश्चंस आए थे। तो हम वन बाय वन देखेंगे। बहुत यहाँ पे कम क्वेश्चंस हम एक वीडियो में लेने वाले हैं ताकि आपको क्लैरिटी मिल जाए। तो आप यहाँ पे मुझे एक चीज जरूर से कमेंट करके बता देना कि जो भी मैं यहाँ पे सॉल्यूशन आपको बताने वाला हूँ वो सारे इस वीडियो में शॉर्टकट ट्रिक्स, मतलब किस तरीके से फटाफट से हो जाए वैसी अप्रोच रहेगी। अगर आपको साथ में डिटेल्ड अप्रोच चाहिए तो आप मुझे बता दीजिए, तो नेक्स्ट टाइम से मैं इसका भी खास ध्यान रखूंगा, तो ये जरूर से बता देना। अब आगे बढ़ते हैं। पहला क्वेश्चन जो पूछा गया था क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के ही पार्ट को हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। तो क्वेश्चन यहाँ पे दिया हुआ है k plus k raise to minus one equals to minus two, और सवाल ये पूछा है कि इसकी वैल्यू आप यहाँ पे फाइंड करके बताओ। अब ये क्वेश्चन देख के ऐसा लगता है कि ये क्या दिया है और ये क्या दिया है, तो थोड़ा सा ब्रेकआउट करो, कुछ क्लैरिटी आ जाएगी। जो दिया है उसके ऊपर फोकस करते हैं। तो देखो यहाँ पे k raise to minus one दिया है ना, तो उसको क्या लिख सकते हैं, वन अपॉन के लिख सकते हैं, क्योंकि पावर में जब माइनस हो तो वो डिनोमिनेटर में रहता है। अब यहाँ पे माइनस टू रहेगा। अब एलसीएम ले लेंगे तो आएगा के स्क्वायर प्लस वन और ये के इस तरफ आ जाएगा तो माइनस टू के। अब इस इक्वेशन को थोड़ा अच्छे से लिखते हैं तो k square plus two k plus one equals to zero, ये हमारे पास आ गया। K square plus two k plus one, ये क्या है, k plus one whole square है। K plus one whole square equals to zero, तो k equals to क्या आया, k equals to minus one आया। मेरे पास माइनस वन दो, दो वैल्यूज मिली, दोनों की वैल्यू माइनस वन है। तो यहाँ पे k की वैल्यू क्या बन रही है, माइनस वन बन रही है। K की वैल्यू यहाँ पे माइनस वन आ गई। अब इसमें पुटअप करके देखते हैं तो माइनस वन यहाँ पे रखेंगे तो माइनस वन का स्क्वायर, बहुत सिंपल है। अब आपको बहुत ईजी लग रहा होगा। तो यहाँ पे आगे बढ़ते हैं, इसको सॉल्व करते हैं। तो देखो यहाँ पे माइनस माइनस बहुत ज्यादा दिख रहा है, ये माइनस का स्क्वायर वन आ गया, फिर फोर इंटू माइनस वन तो minus four and minus two, उसके बाद डिनोमिनेटर में one minus one and minus five, तो हमारे पास बचता है one minus minus four and minus two क्या हो जाएगा माइनस सिक्स, तो हमारे पास ऊपर बचता है माइनस फाइव, डिनोमिनेटर में ये वन कैंसिल हो जाएगा, हमारे पास माइनस फाइव बचेगा, दोनों कैंसिल हो जाएंगे, आएगा आंसर वन, जो कि ऑप्शन नंबर टू जो है ये आपका राइट आंसर है। तो ये आपका क्वेश्चन था। आप अगर यहाँ पे जो है इतना लिखोगे तब जाके इतना टाइम लगेगा, वरना इससे कम टाइम में सॉल्व हो जाएगा। काफी इजी था, दिखने में हार्ड लग रहा था। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अब ये वाला क्वेश्चन है ना, इसके लिए आपके फंडामेंटल स्किल्स जो है ना बहुत गजब चाहिए। मैं अगर कहूं ना तो आपके पास यहाँ पे मैथ्स के फंडामेंटल स्किल्स आने चाहिए, तब जाके ये क्वेश्चन बहुत इजीली सॉल्व हो जाएगा। चलिए मैं आपको समझाता हूं।
मेरे पास मान लो आपने ये फॉर्मूला तो सुनी होगी, a plus b whole square, a square plus two a b, ये इसका यहाँ पे एक्सपांशन होता है, ये सबको पता है जी, बिल्कुल आराम से पता है, है ना। मैं क्या करता हूं, b की जगह पे रख देता हूं वन अपॉन ए, ठीक है, ध्यान से सुनना, b की जगह पे क्या रख देता हूं, वन अपॉन ए रख देता हूं। तो इस तरफ क्या चेंज आएगा, ये अपना ए स्क्वायर ही रहेगा। यहां पे मेन चेंज क्या आएगा, two into a into b था ना, अब b की जगह पे वन अपॉन ए है तो टू इंटू क्या आएगा, a into one upon a. तो यहां पे a और a cancel हो जाएगा, यहां पे सिर्फ टू ही बचेगा। b square की जगह पे वन अपॉन ए स्क्वायर। अब अगर आप देखोगे तो a square plus two plus one upon a square ये आपके पास रहा। इस तरफ क्या है, a plus one upon a whole square. अब मान लो मुझे कहीं पे पूछा जाए कि a square plus one upon a square की वैल्यू क्या होगी, तो इसको हम एज it is रखेंगे, टू को यहां पे ले लेंगे तो हमें क्या मिलेगा, a plus one upon a whole square, two यहां पे आ गया तो माइनस टू, ये आपके पास आएगा वन अपॉन, ये खास ध्यान रखना, a square plus one upon a square क्या होगा, a plus one upon a whole square minus two, ये आपके पास रहेगा। यहां तक समझ में आया। अब आगे सॉल्व करते हैं। देखो हमें क्या पूछा गया है क्वेश्चन में, क्या दिया है, सबसे पहले तो वो देख लेते हैं कि क्या दिया है। x plus one upon five equals to x plus one upon five equals to five root two, ठीक है, ये हमें दिया हुआ है। अब इस तरफ क्या दिया है, ये मेरे ख्याल से एक छोटा सा चेंज आएगा, यहाँ पे वन अपॉन एक्स नहीं होना चाहिए, यहाँ पे वन अपॉन फाइव नहीं होना चाहिए, वन अपॉन एक्स ही होना चाहिए। तो x plus one upon x क्या होगा, तो x plus one upon x हमें दिया हुआ है फाइव रूट टू, ठीक है, ये ये प्रिंटिंग मिस्टेक थी तो इसको आप इग्नोर कीजिए, वन अपॉन एक्स था, x plus one upon x equals to five root two. अब यहाँ पे x plus one upon x five root two दिया हुआ है, अब मैं इसको इसके साथ कंपेयर करता हूं, ठीक है, कंपेयर करता हूं कहने का मतलब है कि मान लो मैं इसको स्क्वायर करता हूं तो यहां पे भी मेरा स्क्वायर हो जाएगा, तो x plus one upon x whole square क्या मिलेगा मुझे, twenty five, five five twenty five, root two का टू हो जाएगा, ट्वेंटी फाइव टू जा कितना हो जाएगा, फिफ्टी आया। X plus one upon x whole square मेरा क्या आ गया, फिफ्टी आ गया। अब मान लो मुझे चाहिए x square plus one upon x square, तो मुझे करना क्या होगा, a plus one upon a whole square minus two करना होगा। ऐसे ही one x plus one upon x whole square that means fifty minus क्या करना होगा, टू, टू कांस्टेंट है हमारा, तो यहां पे क्या आएगा, फोर्टी एट आएगा। देखो एक और बार समझा देता हूं, ये हमने डिराइव किया था अभी ये फॉर्मूला से, हमें कुछ इस तरीके से आंसर आया। अब मुझे फाइंड करना है x square plus one upon x square, तो मुझे क्या करना है, फिफ्टी माइनस टू किया, फिफ्टी कहां से आया, तो भाई ये पूरे की वैल्यू जो मुझे मिली है वो फिफ्टी है, वो मैंने यहाँ पे रखी है फॉर्मूला में, ये वैल्यू यहाँ पे आएगी, ठीक है ना, माइनस टू तो था ही ऑलरेडी, तो आंसर आ गया फोर्टी एट। बट ये तो हमें पूछा नहीं है, पूछा क्या है, पूछा हमें है x raise to four plus one upon x raise to four.
X raise to four plus one upon x raise to four, मुझे मिला है x square plus one upon x square. तो अब मुझे फोर रेस टू फोर में कन्वर्ट करना है, तो सिंपली मैं क्या करूंगा, x raise to four plus one upon x raise to four मुझे करना हो तो क्या करना होगा मुझे। अब यहां पे देखो मुझे इसकी वैल्यू चाहिए तो इसको लाना बहुत सिंपल है। फर्स्ट स्टेप में हमने क्या किया था, इसका स्क्वायर किया और उसमें से माइनस टू किया तो मुझे ये मिल गया। अब मैं इसका स्क्वायर करूंगा, मतलब कि 48 का स्क्वायर करूंगा और माइनस टू करूंगा तो मुझे x raise to four plus one upon x raise to four मिल जाएगा। अगर आपको डिटेल में समझना है तो मैंने पहले ही बताया था कि भाई मैं ट्रिक वाइज चलूंगा, अगर आपको डिटेल कॉन्सेप्ट चाहिए तो मैं इसकी सेपरेट वीडियो बना सकता हूं। तो 48 का स्क्वायर करेंगे तो जनरली मल्टीप्लीकेशन से किया जाएगा तो उसमें बहुत ज्यादा टाइम जाएगा। 50 के करीब का नंबर है ना, 50 और 48 में कितना डिफरेंस है, दो का डिफरेंस है, दो का स्क्वायर क्या होता है, फोर होता है, तो लिखेंगे जीरो फोर। अब यहां पे 50 का हाफ कितना होता है, 50 का हाफ कितना होता है, 25 होता है ना। तो जब 50 के करीब का फाइंड करें तो उसकी प्रोसेस यही है कि आप यहाँ पे 50 का हाफ 25 ले लो, कितना डिफरेंस था, दो का डिफरेंस था, तो 25 माइनस टू कर देना है, तो क्या आएगा, 23 आएगा। तो 2304 ये है 48 का स्क्वायर, माइनस टू करेंगे तो आपका आंसर आ गया 2302, जो मुझे यहाँ पे फाइंड करना है। तो ऑप्शन यहाँ पे लास्ट वाला जो है फोर्थ ऑप्शन, ये इसका आंसर है। अब काफी कोई ये समझ में नहीं आया होगा मल्टीप्लीकेशन, एक और बार क्लियर कर देता हूं। मान लो मुझे 47 का स्क्वायर फाइंड करना है तो मैं क्या चेक करूंगा, 47 और 50 के बीच में डिफरेंस कितना है, 3 का है, तो 3 का स्क्वायर क्या होता है, 9 होता है, तो 0 9 हम लिख देंगे। अब 3 का डिफरेंस है तो 50 का हाफ कितना है, 25, 25 माइनस थ्री करो क्या आएगा, 22 आएगा, तो 2209 जो है वो 47 का स्क्वायर है। इस तरीके से आप फाइंड कर सकते हो अगर 40 से करीब में नंबर है। अब हमने माइनस किया, क्यों, क्योंकि 50 से छोटा नंबर था, 50 से बड़ा नंबर हो तो क्या करेंगे, 25 प्लस करेंगे। तो इस तरीके से आप करीब का नंबर जो हो ना उसका आंसर आराम से लेकर आ सकते हो। I hope आपको ये ट्रिक समझ में आई होगी, नेक्स्ट एग्जाम में यूज कर लेना। अब बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो यहां पे क्वेश्चन नंबर 3 पे है, a man rows a boat and at a certain distance downstream in 9 hours। ठीक है, ये बोट्स एंड स्ट्रीम का क्वेश्चन है। यहाँ पे डाउन स्ट्रीम में एक आदमी बोट को चलाता है 9 घंटे तक और 18 आवर्स तक वो चलाता है यहाँ पे सेम डिस्टेंस अपस्ट्रीम के अंदर। कहा गया कि how many hours will it take him to row 3/5 of the same distance in still water. Question बहुत ऐसे हैवी लेवल का लग रहा है, लेकिन एक है लॉन्ग मेथड, एक है शॉर्ट मेथड, तो हम जाएंगे शॉर्ट मेथड से। तो एग्जाम्पल के तौर पे मान लो मैं एक रैंडम वैल्यू ले लेता हूं। एग्जाम्पल के तौर पे डिस्टेंस जो है मैं ले लेता हूं 180 किलोमीटर। ठीक है, डिस्टेंस कितना मैंने ले लिया, 180 किलोमीटर ले लिया। अब 180 किलोमीटर लिया तो यही डिस्टेंस अगर ये डाउन स्ट्रीम में जाता है 9 घंटे में, तो यहाँ पे 9 घंटे इसको टाइम लग रहा है, तो स्पीड इसकी जो भी होगी, what ever speed होगी, डाउन स्ट्रीम का मतलब क्या होता है, डाउन स्ट्रीम का मतलब क्या होता है कि भाई जो बोट की स्पीड है और जो वाटर की स्पीड है वो दोनों ऐड होगी। तो बोट की स्पीड को हम ले लेते हैं एस और वाटर की स्पीड को हम ले लेते हैं यहाँ पे डब्ल्यू। तो एस प्लस डब्ल्यू जो है वो मेरा क्या है, वो मेरा डाउन स्ट्रीम है। तो ये जो है यहाँ पे मुझे एस प्लस डब्ल्यू मिल रहा है। अब दूसरा, अपस्ट्रीम क्या होता है? Speed of boat minus speed of water. तो हम क्या करेंगे, S माइनस W। ये मेरे अपने इंडिकेशंस लिए हुए, आप अपने ले सकते हो। डिस्टेंस कितना है, 180 किलोमीटर है। तो अब ये बताना है कि भाई यहां पे S प्लस W में अगर हम देखें तो 9 आवर्स में यहाँ पे जो है डिस्टेंस दिया है और टाइम यहाँ पे दिया हुआ है, कितना दिया है इसमें, टाइम कितना दिया है, 9 आवर्स दिया है ना। तो डिस्टेंस में अगर स्पीड की फॉर्मूला क्या होती है, S equals to D upon T. तो हमें यहाँ पे स्पीड पता करनी है, तो स्पीड कितनी होगी, S equals to D by T के हिसाब से 180 अपॉन 9 करेंगे तो क्या आया, यहाँ पे आया 20, 20 किलोमीटर पर आवर आया। ये डिस्टेंस हमने एज्यूम किया है, ठीक है, यही एज्यूम करके रखना है। ऐसे ही अपस्ट्रीम के अंदर क्या आएगा, 180 अपॉन 18, 18 दिया है ना, 18 आवर्स टाइम लगा हुआ है, तो 18 10 जा, ठीक है, तो क्या आया 10 किलोमीटर पर आवर। अब ये मेरे पास अपस्ट्रीम एंड डाउनस्ट्रीम की स्पीड आ गई है। मुझे बोट की स्पीड फाइंड करनी हो तो कैसे फाइंड करूंगा, देखो इन दोनों को अगर मैं ऐड करूं, S प्लस W जो कि मेरा डाउनस्ट्रीम है, उसमें ऐड करता हूं अपस्ट्रीम को S माइनस W, तो क्या कैंसिल हो रहा है इसमें, W, यानी कि वाटर की स्पीड जो है वो कैंसिल हो गई। तो क्या बची मेरे पास, 2s बची। 2s यानी क्या, दो बार स्पीड ऑफ बोट, दो बार स्पीड ऑफ बोट मुझे मिल रही है, ठीक है। अब ये जो मैंने ऐड किया, ये जो मैंने एडिशन परफॉर्म किया था, ये एक्चुअली इक्वल के इस तरफ कैसे दिखेगा, मैंने एक्चुअली दोनों की स्पीड को ही ऐड किया था ना, तो इस तरफ क्या आया, 30 आया। 2s equals to thirty, S equals to क्या आएगा, 30 upon two, that is 15 kilometre per hour. मतलब बोट की स्पीड कितनी है, 15 किलोमीटर पर आवर। काफी लोगों को ये समझ में नहीं आया होगा, बट ये सबसे शॉर्टेस्ट मेथड है इस क्वेश्चन को सॉल्व करने की। यहां पे मैंने किया क्या है, ध्यान से समझो, मैंने यहां पे upstream, downstream, sorry downstream and upstream दोनों को ऐड कर दिया, ऐड कर दिया, तो ऐड किया तो इक्वल के इस तरफ इनकी स्पीड भी तो ऐड करूंगा, वो मैंने कर दिया। कैंसिल क्या हो गया, डब्ल्यू डब्ल्यू कैंसिल हो गया, बचा क्या टू एस। टू एस क्या है, एस क्या है, स्पीड ऑफ बोट है, वो क्या मिला two S equal to thirty, S की वैल्यू क्या आएगी thirty upon two, that is fifteen. Generally इसको कैसे लिखा जाता है, आपको डायरेक्ट बुक में ऐसे देखने को मिलेगा कि भाई speed of boat is ten plus twenty divide by two. ये समझ में नहीं आता है कि कैसे हुआ, मैंने आपको पूरा बता दिया कि कैसे हो रहा है। स्पीड ऑफ बोट अब मुझे मिल चुकी है, कितनी है, 15 किलोमीटर पर आवर, ये मैंने ले लिया। डिस्टेंस मेरे पास है, तो अब आगे मुझे क्या फाइंड करना है, 3/5 डिस्टेंस ट्रेवल किया जाए, किसमें, स्टील वाटर में। स्टील वाटर का मतलब क्या होता है, शांत पानी, मतलब कि कोई इसमें स्ट्रीम की स्पीड नहीं है, पानी रुका हुआ है। तो आप क्या फाइंड करेंगे कि भाई अभी इसमें सिर्फ और सिर्फ बोट की स्पीड से बोट चल रही है, वाटर की कोई स्पीड है ही नहीं, लेकिन कितना है, 3/5 ऑफ द डिस्टेंस, मतलब 180 किलोमीटर का 3/5 फाइंड करेंगे।
तो ये मुझे मिल गया थ्री फिफ्थ, थर्टी सिक्स इंटू थ्री कितना होगा हमारा, यहाँ पे आएगा one zero eight. One zero eight kilometre जो है ये यहाँ पे बोट की स्पीड के हिसाब से ट्रैवल करना है। तो टाइम कितना लगेगा, तो T equals to S equals to D by T था ना फॉर्मूला, तो T equals to क्या होगा, D by S, one zero eight upon क्या होगा, यहाँ पे मेरा 15 किलोमीटर है, 15 सेवन का क्या होगा 105, 30 आया तो 0.2, तो 7.2 आवर्स लगेंगे यहां पे इसको कवर करने में। ठीक है, अब आप पूछोगे कि ये जो 180 किलोमीटर मैंने लिया वो कैसे लिया, मेन सवाल यहीं पे आकर अटकता है। तो चलिए इसको मैं थोड़ा क्लियर कर देता हूं कि ये कैसे हम ले सकते हैं और मैंने क्यों लिया था। 180 नहीं, आप कुछ भी ले सकते हो, आप 150 लेते तो भी आंसर आ जाता। मैंने 180 लिया, उसका रीजन है 180 एक ऐसी वैल्यू है जो 9 से भी कैंसिल हो जाएगी और 18 से भी कैंसिल हो जाएगी। मैं अगर कोई और वैल्यू लेता तो शायद मुझे यहीं पे डेसिमल में आंसर मिलता जो मेरा कैलकुलेशन नहीं करने देता। तो ये एक चीज कि 180 क्यों ली, आप 90 भी ले सकते हो क्योंकि 90 भी कैंसिल हो जाएगा। ठीक है, आंसर आपका 7.2 ही आएगा, करके देख लेना। अब नेक्स्ट क्वेश्चन, क्यों मैंने यहाँ पे वैल्यू ली और ये वैल्यू से क्या मेरा आंसर आ सकता है? यस, परफेक्टली आ सकता है। क्यों? क्योंकि क्वेश्चन के अंदर अगर आप देखोगे ना तो डिस्टेंस के बारे में कोई भी बात नहीं की है, मतलब डिस्टेंस इन्होंने बताया भी है फाइनल, तो क्या कहा है 3/5, मतलब कोई भी डिस्टेंस आप ले लो उसका 3/5 है ना, और टाइम दिया हुआ है तो टाइम तो आप कोई भी डिस्टेंस ले लो वो आप लगा सकते हो। तो डिस्टेंस नहीं दिया था तो हमने एज्यूम कर लिया। मैं यहाँ पे 100 भी एज्यूम कर सकता हूं, लेकिन 9 और 18 से वो कैंसिल नहीं होगा, जिसकी वजह से आपका आंसर आने में बहुत सारी दिक्कत आ जाएगी। सो वैल्यू आप सपोज कर सकते हो, काफी सारे ऐसे क्वेश्चंस हैं, इनफैक्ट आज की इस वीडियो में काफी क्वेश्चंस है जो आपको यहाँ पे ऐसी वैल्यूज सपोज करके आंसर लेकर आ जाएंगे। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन जो है पाई चार्ट्स का है, जो आपको शायद अगर पाई चार्ट दिख रहा हो, ये वाला अगर विजिबल नहीं है, मैं इसको थोड़ा सा बड़ा कर देता हूं, लेकिन पहले क्वेश्चन रीड कर लेते हैं। Study the given chart, answer the following question. What is the central angle corresponding to the production of steel in Kerala? मतलब केरला में जो स्टील का प्रोडक्शन है वो यहाँ पे इस पाई चार्ट के अंदर कितना एंगल ले रहा है। तो भाई इसको थोड़ा जूम कर देते हैं, अभी आपको मोस्टली दिख रहा होगा। तो ये केरला जो है कहां पे आ रहा है, ये येलो मार्क किया हुआ है, तो केरला यहाँ पे आ रहा है। तो केरला ने कितनी स्टील यूनिट्स बनाई है, 200 बनाई है। अब टोटल यहाँ पे जितनी भी है उसमें से केरला कितना हिस्सा ले रहा है और ये एंगल कितना बन रहा है ये पूछा हुआ है। अब कैसे फाइंड करेंगे, तो सिंपली देखो हमें केरला का ही फाइंड करना है, तो 200 हमने ले लिया जो मुझे वैल्यू चाहिए, अपॉन में ये सबका टोटल होना चाहिए। टोटल यहाँ पे कैसे फाइंड करेंगे, तो टोटल फाइंड करने का बहुत सिंपल तरीका है। देखो सबकी एवरेज वैल्यू देख लो, यहाँ पे 200 है, 200 200, तो ये कितना हुआ 600 हो गया, 600 और ये 200 में 20 कम है, तो यहाँ पे 20 कम है और यहाँ पे 20 ज्यादा है, तो इसको 200 गिन लो तो 800 हो गया। यहाँ पे 40 कम है और यहाँ पे 40 ज्यादा है, तो इसको गिन लो तो 1000 हो गया।
ठीक है, <laughs> अब आपको ये थोड़ा ऊपर से गया होगा, मैं हेल्प करता हूं। देखो ये 20 कम है ना, तो इसके 20 इसमें ले लो तो ये 200 200 बन गए, 400 हो गया। अब इसके 40 इसमें ले लो तो ये 200 200 400 हो गए, 400 प्लस 400 800 और ये 200 1000 हो गए। अब मुझे यहाँ पे परसेंटेज फाइंड करना है तो यहाँ पे मल्टीप्लाई बाय 100 करूंगा। परसेंटेज क्यों फाइंड कर रहा हूं मैं, मुझे तो एंगल फाइंड करना है, बिकॉज जब तक आपके पास परसेंटेज नहीं होगा तब तक आपको ये पता नहीं चलेगा कि ये जो हिस्सा है, येलो हिस्सा है, ये कितना परसेंटेज पूरे का ले रहा है। तो सबसे पहले ये हमें फाइंड करना पड़ेगा। बहुत सिंपल है, यहाँ पे आ गया आपका आंसर ट्वेंटी परसेंटेज। ट्वेंटी परसेंटेज पूरे पाई चार्ट में से सिर्फ केरला ले रहा है। अब पूरे सर्कल का टोटल एंगल कितना होता है, 360 होता है, तो 100% मतलब 360, तो 20% मतलब कितना, बहुत बेसिक है। अब क्या करेंगे, क्वेश्चन मार्क मुझे फाइंड करना है, तो हम बचपन में ऐसे ही करते थे, 20 into three sixty upon hundred equals to question mark जो मुझे चाहिए। तो ये आपके जीरोस कैंसिल हो गए, थर्टी सिक्स टू ज़ा सेवेंटी टू, मतलब 72 डिग्री जो है वो यहाँ पे केरला ले रहा है। ये आपका कौन सा ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर 4 जो है ये आपका आंसर है। तो मैंने यहाँ पे इसको लिया है, आप अगर स्क्रीनशॉट लेना चाहते हो ले सकते हो, ठीक है। आई होप आपको समझ में आ गया होगा, बहुत इजी क्वेश्चन है, चुटकियों में सॉल्व हो जाएगा अगर आप थोड़ा सा ऐसे बेसिक छोटी छोटी ट्रिक्स जानते हो। सो, आगे बढ़ते हैं आज का यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि प्रॉफिट एंड लॉस का है। अब ये वाला जो क्वेश्चन है ना, ये थोड़ा सा परेशान करेगा, तो मेरे, मेरे लिए सिर्फ बने रहना, ठीक है। इसकी दो मेथड है, डिटेल्ड एंड ट्रिक वाली। मैं ट्रिक वाले से सॉल्व करने वाला हूं, ठीक है। सबसे पहले तो आपको साथ में कॉन्सेप्ट भी समझाता जाऊंगा, सक्सेसिव डिस्काउंट क्या होता है, नेट प्रॉफिट, ये बहुत सारी चीजें। तो क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। क्वेश्चन क्या है, a shopkeeper makes a net profit of 44%। एक शॉप शॉपकीपर है जो यहाँ पे बेचता है कुछ प्रोडक्ट जिसका वो प्रॉफिट, नेट प्रॉफिट कितना कमाता है, 44%। अब इन्होंने ये 44% किस पे कमाया है, successive discount of 10% and 20%। अब सक्सेसिव डिस्काउंट का मतलब क्या होता है, सक्सेसिव डिस्काउंट का मतलब ये होता है कि पहले 10% दिया, फिर जो बचा उस पर 20%। अब ये चीज अभी के लिए थोड़ी देर के लिए छोड़ दो, इसका बहुत ज्यादा काम भी नहीं है, पूरा अलग कॉन्सेप्ट है, इस क्वेश्चन में इतना यूज नहीं होगा। लेकिन पूछा यह है कि find the net profit percentage if the shopkeeper sells the same article at a discount of 15%। अब मान लो 10% एंड 20% पे वो नहीं बेच रहा है, लेकिन वो क्या बेच रहा है, एग्जैक्ट 15% के डिस्काउंट पे बेचता है, तब उसका प्रॉफिट कितना होता है। मतलब सक्सेसिव डिस्काउंट पे 44% है तो 15% के एग्जैक्ट डिस्काउंट पे कितना होगा। सुनने में ये क्वेश्चन बहुत इजी लग रहा है, लेकिन थोड़ा सा परेशान करेगा। सक्सेसिव डिस्काउंट का मतलब क्या होता है, 10 और 20 कितना, 30? नहीं, ऐसा नहीं होता है। सक्सेसिव डिस्काउंट का मतलब होता है 10 प्लस 20 माइनस Ten into twenty upon hundred, ठीक है, ये हमेशा याद रखना। तो टू वन जा two, ten plus twenty thirty, thirty minus two कितना आया, ट्वेंटी एट परसेंटेज। तो एक्चुअली जो डिस्काउंट मिल रहा है यहाँ पे इस वाले केस में वो कितना है, ट्वेंटी एट परसेंटेज है, ठीक है। ये टेन प्लस ट्वेंटी परसेंटेज का मतलब होता है। जब सक्सेसिव डिस्काउंट कहा गया हो ना, दोनों को प्लस कर दो माइनस कर दो ये वाले टर्म से, मतलब ten into twenty upon hundred, ये आपका आ गया ट्वेंटी एट परसेंटेज। ऐसे ये जो है फिफ्टीन परसेंटेज है, ऑब्वियसली फोर्टी फोर परसेंटेज से कम वैल्यू होगी। तो एक बार ऑप्शन पे नजर डाल दो कि भाई क्या हो रहा है, लेकिन कुछ चेंज आएंगे। देखो डिस्काउंट कितना है, ट्वेंटी एट परसेंटेज है। अगर यहां पे ये होता कि भाई इतना परसेंटेज कुछ अमाउंट कम हुआ है, ऐसा नहीं है। कितना डिस्काउंट है, ट्वेंटी एट परसेंटेज। यहां पे कितना डिस्काउंट है, फिफ्टीन परसेंटेज। तो यहां पे प्रॉफिट जो है कम नहीं होगा, बढ़ जाएगा। जब आपको दुकानदार प्रॉफिट सॉरी डिस्काउंट कम दे, दुकानदार डिस्काउंट अगर आपको कम देता है तो उसका प्रॉफिट बढ़ेगा ना ऑब्वियसली। अगर वो पहले ज्यादा डिस्काउंट दे रहा था, अभी कम डिस्काउंट दे रहा है, that means आपको चीज थोड़ी महंगी मिल रही है, जिसकी वजह से उसका प्रॉफिट जो है बढ़ जाएगा। तो 44% से वैल्यू बढ़ी आएगी, ठीक है। ये चीज एक पक्की हो गई। एक चीज चेक कर सकते हो, बहुत रेयरली होती है, ऑप्शन में 44% से बड़ी वैल्यू आपका आंसर होगा। तो ये चेक करना है कि 44 से बड़ी वैल्यू कितनी है। तो यहां पे मैं देख पा रहा हूं कि दो ही है, तो ये आपके डायरेक्टली कैंसिल हो गए। अब अगर मान लो एक और ऑप्शन ऐसा होता जो 44 के अंदर होता ना, तो <laughs> आंसर है ना डायरेक्टली आपका आ जाता। वैसे यहां पे भी आंसर मैं कह सकता हूं, कैसे पता है? अब देखो डिस्काउंट 28% है और सीधा आधे जैसा हो गया, तो प्रॉफिट जो है ना वो डबल के अराउंड चला जाएगा, या फिर थोड़ा सा दूर जाएगा ना। तो आपके पास दो ऑप्शन बचे, 50% एंड 70%। 44 का 50 नहीं होगा क्योंकि डिस्काउंट में बहुत डिफरेंस आया, तो ये होगा 70%। देखो आंसर 70% है ये फॉर श्योर, बट सॉल्व करना पड़ेगा, चेक करना पड़ेगा। अब सॉल्व करते हैं। तो यहां पे भी मैं वही चीज करूंगा, मुझे प्रोडक्ट के बारे में कोई डिटेल्स, मुझे कॉस्ट प्राइस नहीं पता है, कुछ नहीं पता है। तो एग्जांपल के तौर पे मैं यहां पे मार्क प्राइस को 100 ले लेता हूं। क्या ले लेता हूं, 100। तो अब थोड़ा सा यहां पे लिखते हैं, मार्क प्राइस मैंने कितनी ले ली, 100 ले ली। मार्क प्राइस का मतलब क्या होता है, जो प्राइस लिखी हुई है, जितने में प्रोडक्ट मिल रहा है वो नहीं, जो प्राइस लिखी हुई है। तो जो प्राइस लिखी हुई है वो एक्चुअल उतने में नहीं बेचा जाता है, उससे कम में, मतलब मार्क प्राइस के ऊपर डिस्काउंट मिलता है। तो मार्क प्राइस मान लो 100 है, तो इस प्रोडक्ट को कितने डिस्काउंट में बेचा है, 28% पे, तो सेलिंग प्राइस क्या होगी, 72। ठीक है, ये एक सिनारियो हो गया, 28% का समझ में आ गया। अब ये वाला सिनारियो समझते हैं, 44%। तो मान लो कॉस्ट प्राइस जो है वो 100 है, ठीक है, कॉस्ट प्राइस यहां पे 100 है, तो सेलिंग प्राइस क्या होगी, 44 होगी।
क्यों? सॉरी 144 होगी। क्यों? क्योंकि 100 रुपए तो इसका कॉस्ट प्राइस है ना, बेचेगा कितना, प्रॉफिट रख के, प्रॉफिट कितना हुआ 44 परसेंटेज, तो 144 हुआ। अब ये दोनों आपको समझ में नहीं आ रहे होंगे कि मैंने क्या किया। मैंने सिंपली दो सिनारियो लिए हैं। अब दोनों में कॉमन चीज क्या है, कॉस्ट प्राइस मेरी है, सॉरी सेलिंग प्राइस दोनों में कॉमन है, सेलिंग प्राइस दोनों में कॉमन है। अब मुझे सेलिंग प्राइस को सेम करना हो, जैसे यहां पे 144 है तो इसको अगर मैं 144 करना चाहूं तो मैं क्या करूंगा, दो से मल्टीप्लाई करूंगा तो ये 144 हो गया। अब यहां पे मैंने दो से मल्टीप्लाई किया है तो ये पूरे सिनारियो, सो यहां पे अगर आप देखोगे तो अब आपका जो एसपी जो है वो यहां पे क्या हो गया है, 144 हो गया है, दोनों में सेम हो गया है। तो अब इस सिचुएशन को आप मर्ज कर सकते हो। तो करेंगे क्या, कॉस्ट प्राइस मेरा यहां पे है 100, मार्क प्राइस जो है वो मेरा यहाँ पे क्या हो गया, 200 हो गया। मैंने यहाँ पे वैल्यूज को मैच किया ना, इसकी वैल्यू मैच की तो ये 200 हो गया ना। और सेलिंग प्राइस मेरा कितना है बाई 144 है। मतलब पर्सन को, ये जो दुकान वाला है उसको प्रोडक्ट 100 रुपए में ही पड़ता है, लेकिन वो क्या करता है, 100 की जगह पे बेचने का जो अमाउंट है, मार्क प्राइस है, वो कितना रख देता है, 200 रख देता है। अब वो 200 रखने के बाद क्या कर रहा है, डिस्काउंट दे रहा है, जिसकी वजह से यहाँ पे जो है प्रोडक्ट जो है 144 में बिकता है। मतलब उसको तो किसी भी हालत में प्रॉफिट ही होने वाला है। उसने बेचने वाला, मतलब बेचने वाला प्राइस अलग रखा है, दिखाने वाला अलग रखा है। दिखाने वाला होता है मार्क प्राइस जो कि 200 रखा है डबल प्रॉफिट पे, लेकिन उसने क्या किया कि भाई मैंने डबल मार्क किया है, अब मैं डिस्काउंट दे देता हूं, तो भाई मेरा क्या हो गया, 144 हो गया। ये आपका अभी का सिचुएशन है। अब हमें क्वेश्चन क्या पूछा है कि भाई ये डिस्काउंट ही अगर मान लो 15% हो तब आप क्या करोगे। तो अब यहां पे ये वाली सिचुएशन को समझते हैं। यहां पे 15% क्या है, डिस्काउंट है। डिस्काउंट किस पे होता है, मार्क प्राइस, दिखाने वाली प्राइस पे होता है। यहीं पे, यहां पे भी ऐसा ही हुआ था, 200 इन्होंने दिखाया, 28% का डिस्काउंट दे दिया और बेच दिया 144 में। ऐसे ही यहां पे करेंगे, कॉस्ट प्राइस आपका वही रहेगा क्योंकि प्रोडक्ट वही है, 100 रुपए ही रहेगा। मार्क प्राइस भी वही है, कितना है, 200 है। लेकिन अब डिफरेंस यही आया कि यहां पे डिस्काउंट 28% था, यहां पे डिस्काउंट कितना है, 15% है। तो 200 का 15% कितना होता है, 20 और 10 मतलब 30 होता है। तो सेलिंग प्राइस यहां पे क्या होगा, 170 होगा। मतलब 200 का आप 15% निकालोगे ना तो आएगा क्या आंसर, 170। मतलब अब अगर प्रोडक्ट बेचेगा तो कम डिस्काउंट पे बेचेगा और कितने में बेचेगा, 170 में बेचेगा। तो कॉस्ट प्राइस 100 था, अब बेच रहा है 170 में, तो कितना डिफरेंस आया, 70 का आया। तो 70 जो है, 70% जो है वो क्या है, वो हमारा यहाँ पे जो है प्रॉफिट है, जो कि पहले 44% था, अब कितना हो गया, 70% हो गया। समझ में आ गया होगा आई होप। नहीं आया पूरा एक बार अगेन देख लीजिए। ये सबसे शॉर्टेस्ट मेथड है, ये लॉन्ग मेथड नहीं, ये लॉन्ग मेथड तो अभी मैंने की नहीं है। ये यहाँ पे तरीका है कि आप कम कैलकुलेशन में फटाफट से इस क्वेश्चन को कंप्लीट कर दो। तो आपको यहाँ पे आंसर ये वाला तो मैंने पहले ही बता दिया था, उम्मीद करता हूं आपको समझ में आ गया होगा। अगर आप यहाँ पे वापस से पढ़ना चाहते हो, कुछ डाउट वगैरह है कमेंट कर दो और वापस से रिवर्स जाके एक बार देख लो, काफी ईजी वे में मैंने बताया हुआ है। सो आई होप आपको समझ में आ गया होगा। एंड अभी यहाँ पे इस वीडियो को स्टॉप करते हैं, यहीं तक के क्वेश्चंस लेते हैं, नेक्स्ट वीडियो में Continue करेंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आई है, आपके दिमाग में कोई क्वेश्चन है, कोई क्वेश्चन आपसे सॉल्व नहीं हो रहा है, कमेंट करके बता दीजिए। दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलना। एंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।